NewsClick पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे हमारी अर्थनीतिक हालत क्या है, क्योंकि इस वक्त लग रहे हैं कि आंकड़े बहुत बुरे हैं। अभी देख रहे हैं कि रूपी डॉलर का रेट पे घटा है, नौकरियाँ नहीं है, unemployment बढ़ा है और सबसे बड़ी बात कि पूंजीपति वर्ग के जो नुमाइंदे हैं वो भी इस वक्त इस बात को कह रहे हैं कि एक संकट, आर्थिक संकट है। परंजय, क्या लग रहा है अभी जिस तरह से आंकड़े आ रहे हैं, नौकरी की, ऑटोमोबाइल सेक्टर की क्राइसिस दिख रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में क्राइसिस दिख रहा है, रूपी की हालत देख ही रहे हैं और इसके साथ साथ स्टॉक मार्केट भी गिर रहा है। ये सब मिल के लगता है कि चुनाव के बाद जो उठा के रखा गया था किसी भी तरह, वो सब कोलैप्स कर रहे हैं।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। देखिए, ये जो आज हलचल चल रहे देश में kashmir के ऊपर, इससे पहले यूएपीए था, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स था, सूचना का अधिकार का कानून था, मगर जो वास्तव है, अर्थव्यवस्था का स्थिति बहुत ही खराब है।
आरटीआई
ये सरकार का आंकड़ा कह रहे हैं। अब देखिए, एक उदाहरण देता हूँ, बुनियादी ढांचा जो इंफ्रास्ट्रक्चर या कोर सेक्टर कहेंगे, पिछले चार साल से ज़्यादा जिस रफ्तार से जून महीना में बढ़ा, शून्य दशमलव दो फीसदी
इस पिछले तीन महीने में,
इस नहीं, जून 2019 से अगर आप तुलना करेंगे जून 2018, हाँ, तो जो रफ्तार है शून्य दशमलव दो फीसदी, इस रफ्तार पिछले चार साल से ज़्यादा भी इस रफ्तार इतना धीमी रफ्तार से नहीं बढ़ा।
अट्ठारह के, एक बारह महीने की,
कोर सेक्टर बुनियादी ढांचा मतलब क्या है?
मतलब चार साल पे सबसे कम है ये पिछले साल
कम, हाँ। और इसमें क्या है? इसमें बिजली का उत्पादन है, इस्पात है, सीमेंट है, आपका रेल का यातायात, आप जो जो चीज़ें लेके जा रहे हैं, ये सारे चीज़ें बनते हैं। तो ये एक उदाहरण है। आपने ऑटो सेक्टर को ले किया, अगर आप ऑटो सेक्टर देखेंगे, ये जून महीना का आंकड़ा देखिए, वहाँ का जो एसोसिएशन है कह रहे हैं कि जो पैसेंजर गाड़ी का सेल है वो 24 फीसदी से भी ज़्यादा घट गया। और सिर्फ ये पैसेंजर गाड़ी नहीं, जो भारी वाहन है, कमर्शियल व्हीकल्स है, ट्रक, लॉरी, बस, इनका भी आपने बिक्री बारह फीसदी से ज़्यादा कम किया। और जो मध्य वर्ग के लिए जो दो पहिया वाहन लेते हैं, स्कूटर, मोटरसाइकिल्स, मोपेड, इनका भी सेल्स लगभग बारह फीसदी, ग्यारह दशमलव सात फीसदी हो गया और घट घट गया, कम हो गया।
घटा है।
और जितने बड़े बड़े कंपनी है, जैसे मारुति है, herohonda है, tatamotors है, बजाज है, ये सारे कंपनियों में उनका बिक्री कम हो गया। बहुत सारे कारखाना बंद हो गए और लोग कह रहे हैं कि पता नहीं कितने लोगों का नौकरी जाने का एक संभावना है। एक आंकड़ा मैंने बोला कि तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों का नौकरी जो अभी नौकरी कर रहे हैं, ये और नौकरी जी जी।
ऑटोमोबाइल सेक्टर से जाए,
और इसका और भी कारण है, जो एन बी एफ सीज है, जो non banking financial companies, जो लोग को ये सारी चीज़ें खरीदने के लिए पैसे दे रहे हैं, जो हाउसिंग फाइनेंस, हाँ हाँ, infrastructure leasing and financial services, D H F F L, Dewan housing finance company, जो मकान बनाने के लिए लोगों को ऋण देते हैं, इनका भी स्थिति बहुत ख़राब है।
non banking, जो गाड़ी हो चाहे मकान हो,
और साथ साथ हम देख रहे हैं जो जो मकान बनाने का और हाउसिंग फाइनेंस का साथ एक हम लिंक देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट एक नहीं, एक एक के बाद एक कंपनियों के ऊपर का नाराज़गी दिखाया। कंपनी एक तरह से बोला पैसा वापस दे दो, इसमें यूनिटेक ग्रुप है, इसमें आपका amrapali ग्रुप है, इसमें jaypee ग्रुप है, बहुत सारे ग्रुप है।
बेसिक बड़े बड़े जो मकान बनाने वाले कंपनी हैं, यूनिटेक हो, jaypee हो, these are big बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी।
और, और इसके साथ हम संपर्क ला रहे हैं कि ये जो हमने बुनियादी ढांचा कोर सेक्टर के बात किया, अगर आपका जिस रफ्तार से मकान बन रहे हैं कम हो जाता है तो आपका सीमेंट का मांग भी कम हो जाता है, आपका इस्पात का मांग भी कम हो जाता है, तो इसका असर पड़ता है पूरा अर्थव्यवस्था के ऊपर।
तो डिमांड इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर से निकलता है, कोर सेक्टर से निकलता है, उसमें अगर लोग खर्चा नहीं करेंगे, सरकार खर्चा नहीं करेगी, तो वो जो है पूरा अर्थव्यवस्था को डावाडोल में कर देता है। दूसरी बात आपको कहना पूछना चाहेंगे कि हमने पिछले बार भी चर, कई बार चर्चा की है इस बात की कि ये सरकार चुनाव के पहले आंकड़ों को मरम्मत करके, अर्थनीति की मरम्मत न करके आंकड़ों का मरम्मत किया है, आंकड़ों पे बहुत नज़र डाला है। उसका नतीजा ये हुआ कि सत्य बहुत दिन तक अब ढक नहीं सकते। जो भी आप आंकड़े पेश करो कभी ना कभी सत्य निकल के आएगा। चुनाव के बाद ये निकलना शुरू हुआ,
बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, चुनाव का पहले जो नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन था, उस उन, उनका आंकड़ा था कि 45 साल में बेरोजगारी का जिस तरह से बढ़ा, ये पैंतालीस साल के बाद इतने ऊपर एक स्तर पे पहुंच गया। सरकार नाखुश हो गए थे और जो नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन के इंचार्ज थे दो व्यक्ति, उनको इस्तीफा देना पड़ा, वो रिपोर्ट लीक हो गया, मगर नहीं दिया बिल्कुल।
रिपोर्ट बाहर आने नहीं दिया सरकार चुनाव के पहले।
और फिर चुनाव के बाद जब चुनाव का नतीजा सबके पास था, उसके बाद वही आंकड़ा आ गया वापस और बोला इसके साथ हम तुलना नहीं कर पाते सेब और संतरा के साथ, मगर आंकड़ा वही था कि जिस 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 स्तर में हमारा बेरोजगारी आज है वो 45 साल में नहीं था। एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, देखिए ये सरकार ये सब kashmir के मुद्दा लेके बहुत चिल्ला चिल्ली हो रहे हैं, मगर नहीं बता रहे कि आज रुपया का जो कीमत है डॉलर के मुकाबले वो सत्तर रुपया से ज़्यादा हो गया। ये नहीं बता रहे कि विदेश में हम देख रहे कि आप कह रहे हम पाँच पाँच अरब डॉलर हमारा अर्थव्यवस्था हो जाएगा आने वाले चार पाँच साल में। ये नहीं बताया कि अभी अभी भारतवर्ष का जो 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 स्तर था, फिफ्थ लार्जेस्ट, पांचवा स्थान में वो गिर के सात सात जगह में गिर गया। तो ये जो आपने आंकड़ा के बात किया, इससे पहले जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र, जो मुख्य आर्थिक सलाहकार, जो वित्त मंत्री में सबसे एक तरह से सबसे वरिष्ठ जो अर्थशास्त्री है अरविंद सुब्रमण्यम, उन्होंने तो इस्तीफा दे दिया। उन्होंने एक पेपर तैयार किया, उन्होंने कहा कि यूपीए सरकार का तीन साल और पहला modi सरकार का तीन साल, हमने हमारा जो सकल घरेलू उत्पाद, जो जीडीपी का रफ्तार जिस रफ्तार से बढ़ रहे थे, हम ढाई फीसदी बढ़ा के दिखाया। तो सचमुच सात फीसदी नहीं बढ़ रहे थे, मगर साढ़े चार फीसदी बढ़ रहे थे। तो इसका मतलब क्या है, हमने सब कुछ बढ़ा के दिखा रहे हैं। हमारा जो जीडीपी है, जो सकल घरेलू उत्पाद है, वो लगभग इस वक्त लगभग 200 लाख करोड़ है। तो इसका एक फीसदी आपका है दो लाख करोड़। तो इसमें इतना फर्क आ रहा है। आप जीएसटी का जो आंकड़ा दिखा रहे हैं, जो सरकार का एक कागज में कुछ दिखा रहे हैं, बाद में और कुछ दिखा रहे हैं, इसमें डेढ़ लाख करोड़ का फर्क है। आप खर्चा में डेढ़ लाख करोड़ का फर्क है। और आपने जैसे
हमारे आंकड़ों के बारे में बहुत सारे सवाल आते हैं, बट पहली बार हम और एक चीज़ देख रहे हैं कि बड़े पूंजीपति जो हैं, जो क्या कहेंगे फाइनेंस के इंडस्ट्री के कैप्टन जिसको कहते हैं, उद्योगपति कहेंगे, उनका इस वक्त बयान आना शुरू कर गया, कर शुरू हो गया कि हालत बुरा है।
उद्योगपति के
और जिस तरह से पहले चीयर लीडिंग कर रहे थे एक हिसाब से सरकार की, करीब करीब अर्नब गोस्वामी के साथ सुर मिला के, इस वक्त लगता है कि विपरीत सुर वो गा रहे हैं।
बिल्कुल आप ठीक कहा।
बहुत बहुत नई बात है।
जब वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने उनका बजट पेश किया, इन सब लोग तो तारीफ किया, मगर इन लोग तारीफ तो करते रहते, कभी इनका टिप्पणी नहीं किया। कुछ दिनों में देखा, बारीकी से जब देखा क्या है या नहीं है, देख रहे क्या हुआ, शेयर बाजार गिर रहे हैं, संवेदी सूचकांक मुंबई स्टॉक एक्सचेंज का गिर रहे हैं, निफ्टी गिर रहे हैं, रुपया डॉलर का मुकाबले कमजोर हो रहे हैं दिन के दिन, और सामने आगे कुछ हम नहीं देख रहे, आशा के किरण हम नहीं देख रहे। तो पहले देखिए राहुल बजाज का बेटा राजीव बजाज, जो ये आपका दो पहिया वाहन वाहन बनाते हैं, बजाज ऑटो, ऐसे सारे कंपनी, वो बोला भाई खरीदने वाले लोग नहीं है, हम हम क्यों, हम सामने नहीं देख रहे, कोई पैसा खर्च नहीं करने के लिए तैयार है। उसके बाद आपका लार्सन एंड टूब्रो, जो भारतवर्ष के जो निजी इंजीनियरिंग कंपनी में सबसे बड़ा है, उनका जो चेयरमैन है नायक जी, ए एम नायक, उन्होंने भी एक ही चीज़ कहा। फिर H D F C housing development finance corporation, उनका चेयरमैन दीपक पारेख जी, वही कहा।
और सबसे आश्चर्य बात है कि मोहनदास पाई मोहनदास पाई infosys का एक फाउंडर में था, उन्होंने खुद कहा और बोला एक तरह से ये टैक्स टेररिज्म है कि ये कहा कि जब वो कैफ़े कॉफ़ी डे का सिद्धार्थ जी का आत्महत्या के बाद उन्होंने कहा कि सरकार जो आयकर विभाग टैक्स टेररिज्म, और ये कब, ये भारतीय जनता पार्टी ये शब्द के इस्तेमाल किया जब यूपीए सरकार थे। तो मतलब जो लोग सरकार की तारीफ कर रहे थे, जो modi एक तरह से modi भक्त हम कहते हैं इनको, इन लोग भी आज नाखुश है। और एक और आ, महिला, वो भी जाने माने उद्योगपति है, kiranmazumdarshaw, जो biocon ग्रुप के आ, वो स्थापन किया, उन्होंने बोला कि हमें टेलीफोन आया, बड़ा कोई अधिकारी जिसका नाम उन्होंने नहीं किया, कि बोली ये जो अर्थव्यवस्था के बारे में आप कुछ मत कहिए। तो आपका मुंह, मेरा मुंह और जो
हम तो टुकड़े टुकड़े एंटी नेशनल गैंग हैं।
नागरिक समाज के संस्थाओं का मुंह बंद नहीं, बड़े बड़े उद्योगपति को भी कह रहे हैं तुम चुपचाप, हाँ मुंह मत खोलो, जो वास्तव है मत बताओ लोगों को।
मुँह मत खोल।
ये बहुत ही दुख की बात है।
शुक्रिया परंजय हमारे साथ होने के लिए, धन्यवाद और देखते रहिएगा न्यूज़क्लिक।